हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम भाग देना सीखेंगे कि किस प्रकार से संख्याओं में भाग दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके लिए दो क्वेश्चन लिए हैं। पहला क्वेश्चन है कि आपको चार का भाग देना है पाँच में। दूसरा क्वेश्चन है कि ग्यारह का भाग देना है दो में। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कैसे देंगे, पहले इस क्वेश्चन को हल करके बताते हैं आपको। फ्रेंड्स, जब भी आप भाग दीजिएगा तो यहाँ पे इन दोनों संख्याओं का आपस में तुलना कीजिएगा। तुलना करने से आपको पता चल रहा है कि यहाँ पे पाँच क्या है, चार से बड़ा है, तो यहाँ पे चार का भाग पाँच में चला जाएगा। जब चार का भाग पाँच में देंगे तो कितने बार में जाएगा, एक बार में, चार एक ये चार होगा। और फ्रेंड्स क्या करते हैं, नीचे घटा लेते हैं। देखिए पाँच में से चार जाएगा, एक होगा, ठीक है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि अब चार का भाग यदि आपको एक में देना होगा तो दे पाएंगे, तो बोलेंगे कि नहीं। तो यहाँ पे जब नहीं दे पाएंगे तो यहाँ पे एक काम कर सकते हैं कि यहाँ पे दशमलव लगाएंगे। यहाँ दशमलव लगाने के बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक जीरो बढ़ जाएगा। अब देखिए चार का भाग दस में जाएगा कितने बार में, तो चार दूना के आठ, यानी दो बार में, चार दूना के आठ। अब दस में से आठ घटा लीजिए, दस में से आठ जाएगा दो होगा। फिर जब एक बार दशमलव लगा लेते हैं तो जब जब हमको शून्य की आवश्यकता पड़ती है उतने जीरो यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे एक जीरो ले सकते हैं। देखिए चार का भाग बीस में देंगे तो कितना बार में जाएगा, चार पाँचे पाँच बार में, यानी चार पाँचे बीस। यहाँ आप क्या करेंगे, घटाएंगे। देखिए जीरो में से जीरो गए कैंसिल, दो में से दो जाए कैंसिल। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका चार का भाग इसमें देना था तो एक दशमलव दो पाँच आंसर आया। अब फ्रेंड्स देखिए ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ग्यारह का भाग देना है दो में। अब ग्यारह का भाग जब दो में देना है तो किस प्रकार देंगे, अब ग्यारह का तुलना दो से करेंगे। तुलना करने के बाद आपको पता चलेगा कि ये दो जो संख्या है जिसमें भाग देना है वो कम पड़ रहा है, यानी कि ग्यारह का भाग दो में नहीं जाएगा, ठीक है। जब ग्यारह का भाग दो में नहीं जा रहा है तो क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे एक दशमलव ले सकते हैं। यहाँ पे दशमलव जैसे ही लेंगे यहाँ पे एक जीरो बढ़ जाएगा, ठीक है, एक जीरो बढ़ गया यहाँ पे। अब देखिए फ्रेंड्स, अब ग्यारह का भाग जा सकता है, कितने बार में जाएगा, तो ग्यारह के एम ग्यारह और ग्यारह दूना के बाईस, यानी कि दो बार जब ले जा रहे हैं तो बीस से क्या हो जा रहा है बाईस अधिक, तो इसका मतलब इससे कम ही होना चाहिए, यानी बीस से कम होना चाहिए। तो कितना बार जाएगा, एक बार, यानी कि ग्यारह के एम ग्यारह, यहाँ पे लिखेंगे ग्यारह, ठीक, इसको घटाएंगे। अब देखिए जब घटाएंगे बीस में से ग्यारह तो आपको बचेगा नौ, ठीक है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि यहाँ पे देखेंगे कि ग्यारह का भाग अब नौ में नहीं जा रहा है। तो फ्रेंड्स अभी आपको समझाए हैं कि यदि एक बार आप दशमलव संख्या लगा लेते हैं तो दशमलव लगाने के बाद आप जितनी बार चाहें उतनी बार आप जीरो ले सकते हैं। तो यानी कि यहाँ पे एक जीरो और ले सकते हैं।
अब ग्यारह का भाग नब्बे में जाएगा तो ग्यारह का भाग नब्बे में जाएगा तो कितने बार जाएगा, तो आप जब ग्यारह का टेबल पढ़ेंगे तो ये आठ बार में जाएगा, ग्यारह अट्ठासी, ठीक है, अट्ठासी हो गया। अब देखिए इसको घटाइए, जब इसको घटाएंगे तो आप दस में से आठ जाएगा तो कितना बचेगा, दो, ये आठ में से आठ जाएगा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स कि यहाँ पे एक और जीरो ले सकते हैं, ठीक। जब जीरो लिए, देखिए यहाँ पे बीस लिखा है, यहाँ पे बीस लिखा है, इसका पुनरावृत्ति हो रहा है, पुनरावृत्ति हो रहा है तो कितने बार में जाएगा, एक बार में जाएगा। यहाँ पे कितना लिखेंगे, ग्यारह। अब इसी संख्या को क्या करेंगे आप, घटाएंगे तो देखिए बीस में से ग्यारह यानी दस में से एक जाएगा नौ हो जाएगा और यहाँ पे कैंसिल आउट। देखिए फिर फ्रेंड्स क्या हो रहा है कि यहाँ पे नौ आ रहा है तो फिर आवश्यकता के अनुसार जीरो ले सकते हैं। तो देखिए ग्यारह का भाग जब देंगे तो कितने बार में जाएगा, आठ बार में, ग्यारह अट्ठासी, ठीक। यहाँ घटाएंगे तो दो बचेगा, ये कैंसिल आउट। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब देख रहे हैं कि दशमलव एक आठ एक आठ यानी कि संख्या की क्या हो रही है, पुनरावृत्ति हो रही है। तो संख्या की पुनरावृत्ति होने का मतलब कि आप जब ग्यारह का भाग देंगे अब इसके आगे तो इसी संख्या का एक आठ एक आठ पुनरावृत्ति होता रहेगा। तो ये आपका आंसर भागफल कितना आएगा, देखिए लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, भागफल, यहाँ पे जो संख्या आती है उसको भागफल बोलते हैं। तो लिख सकते हैं कितना कि जीरो दशमलव एक आठ एक आठ। यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा कि भागफल आपका कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव एक आठ एक आठ और डॉट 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 करने। देखिए डॉट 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 करने का मतलब होता है कि यही संख्याओं का क्या हो रहा है, पुनरावृत्ति होता है। तो फ्रेंड्स ये आपका आंसर हुआ। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप सिंपल तरीका से भाग दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में इसके बारे में ज़रूर बताएं। और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।